स्टूडेंट्स आज के वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है आज का हमारे वीडियो लेक्चर है पीक डिटेक्टर एंड प्रिसिजन रेक्टिफायर एलेक्ट्रोनिक्स थर्ड एयर की सेकंड यूनिट का ये टॉपिक है 2.9.3 तो ये दो टॉपिक है दोनों टॉपिक बहुत ही सिमिलर है और दोनों ही जो इसकी सर्कृट है वो डायोड और ऑपरिशनल एम्प्लिफायर की एसेंबली से मिलकर बने हुए होते हैं और इनकी जो है दोनों की लगवग लगवग सिमिलर है लेकिन दोनों की जो फंक्शनिंग है वो अलग प्रकार से है तो आज हम देखेंगे पीक डिटेक्टर और प्रिसीजन रेक्टिफायर सबसे पहले अगर हम पीक डिटेक्टर सर्कुट को देखें यूजिं ऑपरिशनल एम्प्लिफायर तो यह जो सर्कुट है जैसा कि इसका नाम है पीक डिटेक्टर पीक का मतलब होता है कि सबसे उचा पॉइंट सबसे हाइस्ट पॉइंट किसी वेब फॉर्म का that is called पीक उस इसको डिटेक्ट करना है तो यह जो सर्कुट है वो जनरली यूज किया जाता है जो हमारी नों साइज साइनोसेडल वेब फॉर्म होती है जैसे कि स्क्वेर ट्यांगुलर सार्टूथ और पल्स वेब फॉर्म इस तरह की वेब फॉर्म का मैंगनिचूट अगर आपको कल्क कि पीक्स या इन वेब फॉर्म की वैली को मीजर नहीं कर पाते हैं क्योंकि वो जो है वो के वल जो प्योर साइन वेब होती है उसकी आरमस वैली को मीजर करने के लिए डिजाइन किये हुए होते हैं तो आपके पास जो स्क्वेर वेब हैं इस टाइप की स्क्वेर वेब हो या इस तरह की triangular wave हो, या आपकी शाटूथ wave हो, इस तरह की waveforms को अगर detect करना है, तो उसके लिए हम peak detector circuit यूज करते हैं, और ये उनकी peaks को किस पर का detect करता है, ये हम एक square wave लेकर check करेंगे, So, peak detector जो है, जो non-silential waveforms होती है, उनकी positive peaks को detect करता है, अब इसकी working समझेंगे, अगली slides, जैसा कि आपको ये circuit दिखाए दे रहा है, ये जो circuit है, ये peak detector जो हमारा circuit है, उसका circuit diagram है, तो ये तो हमारा circuit है, उसका circuit diagram है, ये circuit है, और ये हमारा उसकी output waveforms है, ये वाली जो आपको दिखाए दे रहे हैं, ये दो circuit हो गए आपके, ये आपको circuit diagram और ये हमारा output waveforms, तो ये circuit के वो अगर आप देखें, तो circuit बहुत easy है, कुछ भी नहीं है, यहाँ आपके पास एक operational amplifier है, ये आपको दिखाए दे रहा है, easy circuit है, इसको हमने plus VCC और minus VCC दो supply दे दी, input side में हमने इसके जो positive terminal है, उसको resistance R compensating, COMP, R comp, उसके थूँ एक square wave input apply किया है, यहाँ से, ये हमारा input है, जो negative terminal है, वो resistance R, के थूँ आपकोट से direct connect है, हमारा जो operational amplifier है, हमारा जो operational amplifier है, उसके और output terminal के बीच में एक diode D1 लगा हुआ है, और हमारा जो output, just output terminal है, वहाँ पर हमने एक reverse bias या negative terminal वाला diode D2 use किया हुआ है, क्यों use किया है, वो हम आगे देखेंगे, फिर एक capacitor लगा हुआ है, इस तरह से C, और फिर एक resistance RL लगा हुआ है, यह हमारे सर की डाइगराम हो गया, और यह हमारी waveform होगी, अब इसकी working को हम लोग समझते हैं, कि working किस प्रकार से होगी, तो working पर आप देखें, कि यह जो compensate R comp resistance है, यह हमारे जो null effect होते है, offsets वेगरा जो होते हैं, उनको zero करने के लिए, हम इसको use करते हैं, आपको पता है, कि operational amplifier में high gain के वज़े से offsets आती है, उसको compensate करने के लिए R comp यूज करते हैं, और यह R है, यह current limiting resistance के तोर पर काम करता है, ठी जैसे कि आपको इसकी working इस waveform से तो कुछ थोड़ा बहुत idea हो रहा है, तो मैं आपको इसकी working समझा देता हूँ, इसको थोड़ा से दिहान से समझी, यह हमारी एक square wave है, इस तरह की square wave है, ठीक है, तो यह हमारा input है, इस तरह से, यह आपको दिखाई दे रहा होगा, यह हमारा, इस तरह से input है, ठीक है, तो यह input यहां से शुरू होता है, और जब वापिस यहां चालो होता है, तो यह एक waveform है, यहां से यहां तक आपका एक जो input pulse है, उसका time period T है, that is T, देखे, इतना time period, यह जो है, वो T है, ठीक है, अब क्या होगा, कि virtual ground concept आपको पता है, virtual ground concept क्या करता है, कि जो voltage, टर्मिनल, यह जो अपना terminal है, non-inverting, इसके यहां पर जो voltage होगी, वह voltage यहां पर होगी, same voltage उसको virtual ground concept क्यते हैं, तो जब आपकी positive pulse आएगी, यानि positive amplitude वाली pulse इंपुट पर आएगी, तो यहां पर voltage क्या आएगी, देखो, यहां अगर positive pulse आई, तो यह positive होगा, और यहां पर आपको output मिलेगा, that is VO dash, ठीक है, अब यह जो output होगा, वह क्या होता, उसका formula VO का, VO dash का, इसका जो gain है, open loop gain, VO, multiply by positive terminal पर voltage minus negative terminal पर voltage, यह formula में पता है, जब positive terminal पर एक positive voltage है, तो आपका output भी positive आएगा, ठीक है, जब यहां पर positive output मिला आपको, तो आपको पता है कि P type, यह जो junction, यह अपना PN junction है, उसका P type positive terminal से connect है, तो यह क्या हो जाएगा, forward wise हो जाएगा, इस तरह से, तीक हैं, यहनि short circuit की तरह काम करेगा, तो short circuit की तरह काम करने से क्या हो गया, कि यह आपका एक negative feedback system create हो गया, इस तरह से, यहां तक, अब आपको यह पता है, मैंने क्या बूला आपको, कि, यहां पर जो voltage, देखो, यह जो V in है, यहां यह बैटरी तो है, लेकिन current इदर जाता नहीं है, इसके अंदर current कभी नहीं जाता है, ठीक है, तो इसके अपर कोई voltage drop नहीं होगी, यानि कि जो V in है, वो भी, इस terminal पर भी वही voltage होगी, यानि V positive की value कितनी है, आपको इस point पर भी, जो voltage मिलेगी, वो क्या मिलेगी, V, P, अब आपको मैंने बताया कि ideal diode, अगर हम लेकर चलें, तो यह देखिए, यह short होगया, तो आपका output भी, यह होगा, V, P, तो यहां पर अगर voltage V, P है, और यहां पर भी voltage V, P है, और इसका resistance RD है, for example, अगर इसका diode का resistance RD ले लेते हैं, तो आपका current कुछ इस तरह से flow करना चालू करेगा, यह, किसमें आएगा, capacitor को, ठीक है, क्योंकि यह तो reverse bias है, यहां जब positive voltage होगी, तो यह आपका open circuit हो जाएगा, इसको तो आप मान के ही मत चलो, अटाई दो इसको तो, ठीक है, तो आपकी एक voltage यहां है, यहां ground है, तो हमेशा voltage higher voltage से lower voltage को flow करती है, तो आपका current ऐसे करते होए, आपका current आएगा, ऐसे करते होए, यहां पर, ठीक है, यह IC और यह IC तर चला जाएगा, ठीक है, अब आपका यह current है, यह capacitor को charger करेगा, ठीक है, capacitor, initially मान लो, जो भी है, 0 मान लो या, इसका across इरा इनीशली मान लो, भी, पी है, मैंने मान लिया, क्योंकि यहां भी, मैंने मान लिया, यहां भी मान लिया, видео क्या सब्सक्रीप के across voltagehire एक वीपी से कम है वो चारज होना चालो का फीधर करना का जोगा जिए चारज हो रहा है चारज हो रहा है उनल Pik ख़लेंट करता है जो वैल्टेज लगी हुई है वह इतने वैल्टेज बराबर input आ रहा था आउटपूट आ रहा था अपना यह वीपी के तक ही चार्ज होने कोशिश करेगा तो जब इतने टाइम में यह वीपी तक चार्ज हो गया उसके बाद क्या हुआ कि इस पॉइंट पर जब यहां तक पहुंचे तब आपका जो यह input है वो negative हो गया कि यहां यहानि आपका output क्या था वी positive minus वी negative ठीक है तो positive terminal पर negative voltage होगी तो output भी negative आएगा ठीक है तो जब output यहां पर आपके negative output आएगा negative तो आपका यह जो डायोड है ये open circuit हो जाएगा इस तरह से इस तरह से open circuit हो जाएगा यानि अब आपको यहां से कोई close feedback नहीं मिलेगी ठीक है यानि कि यह circuit incomplete हो गया तो इधर current नहीं जाएगा कुछ भी ठीक है अब आपको पता है कि आपका जो circuit है break यहां से यहां कितने बीच में हुआ है लेकिन यहां पर एक path है आपके पास यानि कहने का मतलब यह है कि जो voltage इसके चार्ज होगा था थोड़ देर पहले यह बीपी तक चार्ज होगा था अब यह जो current है यह इसके अंदर intact हो जाएगा अब यह क्या करेगा यह capacity discharge होने कोशिश करेगा तो discharge होने के लिए इसके पास रस्ते देखे क्या क्या है क्योंकि यह रस्ता बंद हो गया आपका open circuit होंगी अब current आपका इधर जा सकता है या इधर जा सकता है, इधर क्यों नहीं जाएगा current, इधर इसलिए नहीं जाएगा, क्योंकि कभी भी जो operational amplifier है, उसका input impedance इतना जादा होता है कि इधर current बिल्कुल नहीं जा पाएगा, इधर high resistance path है, तो इधर तो जाएगा नहीं, अब क्योंकि ए तो output terminal है, इधर जाने के बाद इधर कोई रस्ता नहीं है, यहां पर voltage बीन नोट आएगा आपकी ठीक है, तो वो जो current है, वो अब capacitor यहां से होते हुए, इस RL को जाएगा, ठीक है, डिश्चार्ज होगा, RL के थ्रू डिश्चार्ज होगा, तो हमने क्या किया यह RL की value बह बहुत जल्दी, डिश्चार्ज हो जाएगा, टाइम कम लगेगा उसको full discharge होने में, और ज्यादा लेंगे तो time constant ज्यादा होने के कारण वो बहुत धीरे गती से discharge होगा, तो जितनी देर तक यह negative input रहा है, यहां से यहां तक, उस दोरान आपका capacitor का current ऐसे flow करेगा, लेकिन RL ज्यादा होने के कारण इसके अंदर से जो voltage हो बहुत कम down होती है, तो जैसे इसमें दिखाया गया है, यह इतनी भी नहीं down होती है, यह बहुत flat type रहती है, बहुत हलका सा discharge होता है, ठीक है, अब इस point पे आते ही, वापिस आपका input positive हो गया, अब जैसे ही हमने शुरुआत में पड़ा था कि positive input होते ही, आपका क्या होता है, वापिस वही process चलो हो जाता है, क्या, कि जब यहाँ positive आया तो यहाँ पर positive output आएगा आपको, और positive output आते ही, यह short circuit हो जाएगा, short circuit आते ही, जो input यहाँ है, वही reflect होता, output पे, यहानि capacitor आपका VP की, VP की तरफ, up to VP, charge होने कोशिश करेगा, तो यहाँ पर आपका capacitor फिर से, sorry, यहाँ के बाद फिर से charge होना चालो करेगा, और फिर जब वापिस negative pulse आएगी, waveform आएगी, input की, तो आपका फिर से हो हलका सा discharge होगा, और फिर यह फिर charge हो जागा, फिर discharge होगा, यह charging, discharging, charging, discharging capacitor की चलते रहेगी, और आपको output पे क यह बहुत कम होता है, ठीक है, ठीक है, तो यह आपको मिल गया output पे, तो आपको VP मिला की नहीं, अब यह चीज तो आराम से आप measure कर सकते हैं, आपका पता लग गया कि यह जो input था हो, उसकी value कितनी है, कब तक, कहां तक charge हो रहा है, VP तक ही charge हो रहा है, और हलका सा discharge हो रहा है, VP से, VP तक ही maintain रहा है, बिल्कुल DC के जैसा हो गया है, तो यह filter लगाने के बाद, अब हमको बिल्कुल ऐसा मिलता है, यह filter लगाने के बाद, इसको smoothening filter लगाते हैं, smoothening filter लगाने के बाद, आपको VP के बराबर output ऐसा मिल जाता है, तो इस circuit की working से हमने क्या समझा, कि peak detector circuit किस तरह से काम करता है, किस तरह से वो जो input non-sinusodal waveform होती है, उसकी peak को किस पर का detect करता है, तो I hope आपको इसकी working समझ में आगे होगी, बहुत easy working है, ज्यादा complicated नहीं है, तो यह हो गया, आपका peak detector circuit, यह सारी working मैंने आगे, यहां, इस form में, return form में समझाए हुई है, यहां मैंने आपको बताया है, कि CRD जो है, वो total time period के 10 गुना से भी कम होता, यानि कि charging time जो है, बहुत fast रखा गया है, ताकि तुरंथ BP को यह attain कर ले, और discharging को बहुत, जो RL है, उसको बहुत ज्यादा रखा गया है, ताकि वो बहुत धीरे discharge हो, और output पर आपको simple AC waveform में ले, ऐसी, यहलकी, यह लग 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 लगवग DCA smoothing filter के बाद तो बिल्कुल भी सीधा हो जाता है, ठीक है, तो condition क्या है, कि जो charging type में CRD, diode resistance, यह जो time है, it should less than, very very less than CRD, यह बहुत कम होना चाहिए, लग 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 10 गुना कम होना चाहिए, यानि इसकी value जो है, यानि कह सकते हैं, जो RL है, वो RD का लग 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 10 गुना से ज़्यादा होना चाहिए, तब जाके आपका यह इस तरह की shape आपको output पर प्राप्त होगी, ठीक है, कि वही सारी बाते मैंने लिखी हुई है, कि R Compositive Register जो है, वो offset problem को दूर करने के लिए किया जाता है, और जो D2 resistance है, D2 है, वो saturation वाली problem, जो negative saturation operational amplifier का है, उसको दूर करने के लिए हम D2 यूज करते हैं, तो यह इसकी working है, कि during positive half cycle, output of open D1 को on कर देता है, और forward बाइस करने के कारण, charging capacitor C है, positive peak BP तक चार्ज होता है, और negative cycle के दोरान क्या होता है, कि D1 reverse बाइस हो जाता है, open circuit हो जाता है, और जो voltage C के क्रोश है, वो रिटेन क through है, और RL की value जादा होने के कारण ये discharge नहीं हो पाता है, तो यहां से आप working देख सकते हैं, इसकी, वो यह operation मेंने समझा है, अब अगला circuit है हमारा precision rectifier, अब इसके बारे में हम देखते हैं कि precision rectifier क्या होता है, अब rectifier होता है, और एक precision rectifier होता है, मैं इसमें differentiate आपको बता कि आपको एक चीज तो पता है, कि rectifier क्या करता है, कि किसी भी sinusoidal waveform, आपके पास कोई इस तरह की sinusoidal waveform है, उसको जैसे हाफ wave का भी example लेंगे, तो इसको यह DC में convert करता है, rectifier करता है, जैसे हाफ wave rectifier लेंगे तो आपको इस परकार का output राफ़त होता है, ठीक है, लेकिन इसके ल problem नहीं है, कि अगर आपके पास जो diode यूज कर रहे है, rectifier में, तब तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको एक पता है, कि इस तो silicon diode अगर आपने लिया, तो उसको कम से कम 0.7 voltage चाहिए, अगर आपकी input wave 0.7 से जादा है, तो तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, तो त rectifier हो जाएगा, लेकिन अगर आपका input signal, जिसको, जो sinusoidal signal हो, वो अगर 0.7 से भी कम रहा, यानि मिली वोल्ट का रहा, बहुत कम, अभी मिली वोल्ट के electronics में तो आपको पता है, कि बहुत कम voltage के signal होते हैं, तो मिली वोल्ट साइज की होते हैं, तो उस case में आपका ये rectifier जो है वो काम नहीं करेगा, अब रेक्टिफायर काम नहीं करेगा, उसके लिए उस तरह की conditions के अंदर rectification work को पूरा करने के लिए, रेक्टिफाय करने के लिए, ऐसे signals को जो circuit यूज किया जाता है, उनको precision rectifier कहा जाता है, आई हो बात समझ में आगी होगी, तो वही बात मैंने यहा ideal diode or precision signal processing rectifier circuit for rectifying voltage which are below the level of cutting voltage of diode can be designed by placing diode in the feedback loop of OPM, ठीक है, फीडबेक लूप क्या होता है, फीडबेक का मतलब यही होता है, आउटपुट को गुमा के वापीस negative terminal पे connect करना, इसी वो feedback कहता है, और इसी के बीज में अगर हमने को diode connect कर दिया, तो वो काम करता है हमारा OPM, ठीक है, कि आगे हम circuit देखते हैं, यह जो बात मैंने बूल लिया आपको, आपको अभी समझ में आ जाएगी, इस for example, यह आपके पास एक half wave rectifier circuit है, यह sinusoidal input है, एक diode लगाया, उसको हमने जब sinusoidal input दिया, तो आपको output मिलता है ऐसा, जैसा आपको इस diagram में, दूसरे diagram में दिखाई दे है, देखे, यह sinusoidal waveform दी मैंने, यह half wave rectifier एक diode उसको कर रहे है, तो आपको output पर इस परकार का output मिलता, ठीक है, नेगटिव cycle के दोरान output नहीं मिलेगा, क्यों positive half cycle के दोरान output मिलेगा, यह simple एक तरीका है, यह कब ऐसी waveform मिलेगा आपको, जब आपका जो यह input है, वो 0.7 voltage, जो इ से कम होगा, तब क्या होगा, तो उस चीज़ को भी हम देखते है, तो, यह simple diode अभी देर पहले बताया था, इसका जो input output, output input का जो ग्राफ हो ऐसा होता है, कि 0 से नीचे अगर आपकी input voltage है ता आपका output कुछ नहीं मिलेगा, और जब आपकी input voltage ज्यादा है, तो इनके बीच में आइडियल केस के अंदर, linear relationship होता है, सीधा, लेकिन ऐसा practically नहीं होता है, यह आपका practical है, कि अगर इसको 0.7, इसकी कोई थरसल वोल्टेज VT है, तो जब तक आप इसको VT नहीं देंगे, VT से उपर जब voltage input जाएगी, तब ही आपका input output के बीच में, relationship linear होगा, उससे पहले कोई output नहीं मिलेगा, तो यह आपको transfer characteristics, आयोप समझ में आगे होगी, जब तक input VT से नीचे है, आपको कोई output नहीं मिलेगा, और VT से उपर जाने के बाद ही input output linear होगे, तो अगर आप एक practical diode ले रहे हैं, उस case में आपको output ऐसा ना मिलके, ऐसा मिलेगा, जैसा पीले color में आपको दिखाई दे रहा है, क्यों मिलेगा, क्योंकि देखें, पीले color में आपका ये जो है, ये जिरो से चालू नहीं हो रहा है, जिरो से आगे कोई cutting voltage से चालू हो रहा है और फिर input को इस तरह से shape करेगा, और ये output की peak भी उतनी नहीं मिलेगी, जितनी आपको ideal case में मिलेगी, तो ये है आपके practical case में, और ये circuit होता है, हमारा rectifier, half wave rectifier, H2 DC convert जब हम करते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती, क्योंकि इस case के अंदर क्या होता है, क्यों हमारा input है, व वो कहां होता है, बहुत कम value का, यहां होता है, जो हम ज्यादा तर जो हम demodulation पढ़ते हैं, communication में, तो जो हमारा incoming signal होता है, वहाँ से अपने को जब अपना original signal recover करना होता है, तो उस case में अगर आपने simple सा, simple वाला जो rectifier लगाया, तो आपको कुछ नहीं मिलेगा output पे, उस case में आपको आपका एक precision rectifier circuit जो कि आपको यहां एक circuit में दिखाए दे रहा है, यह use करना पड़ेगा, तो precision rectifier circuit आपको जो यह दिख रहा है, यह आपका precision rectifier circuit यह, ठीक है, यहां आपको दिख रहा है, simple सा एक op amp है, ठीक है, op amp है, इसके positive terminal पर मैंने एक sinusoidal input लगा दिया, ठीक है, यह input है, बहुत कम value का, मिली वोल्ट में input आ रहा है, और यह हमने एक diode op amp के output पर लगाया है, और यहां से हम feedback ले रहे हैं, ठीक है, और यह literatiousness load RL है, तो यह simple वैसे ही, जब यह थोड़ देर पहले जो हमने peak detector पड़ा था, कुछ उस तरह का ही है, आपका circuit है, तो simple सा circuit है, आ अब इसको super diode इसलिए का जाता है, कि बैसे तो यह diode practically है, कि इसकी cutting voltage है, वो 0.7 है, ठीक है, 0.7 है, तो आउट पूट पर थोड़ देर पहले मैंने आपको बताए था, कि जो उसके characteristic है, यह cutting voltage के बाद ही linear होना चाहिए output, the transfer characteristics, लेकिन actually जब इसको इस जग लगाया जाता है, उ इसलिए आपको 0 पर भी output मिलेगा, इसलिए इसको बोलते है, super diode circuit, तो कोई आप से पूचे कि precision rectifier circuit को super diode क्यों का आ जाता है, इसलिए का आ जाता है, कि इसके अंदर जो diode D1 है, वो D1 है, वो एक ideal diode की तरह काम करता है, इसलिए इसको super diode करता है, अब यह कैसे करता है, वो मैं आ वोड़ देर बाद समझा दूँगा पूरे explanation के साथ, चलिए, इसकी working हम अब समझते है, जैसे precision rectifier का circuit है, यह diode था न, तो जब मेरा input 0 से बढ़ा है, greater than 0 यान positive input है, तो आपको पता है कि positive input है, तो इस यहाँ पर आपको positive voltage है, तो virtual ground concept क्या कहता है, कि जित्ती voltage इस terminal पर है, उतनी voltage इस terminal पर होगी, तो यहाँ पर greater than 0 यान positive है, तो यहाँ पर भी एक positive voltage मुझे मिलेगी, ठीक है, ओके, और यहाँ पर मुझे output क्या मिलेगा, यहाँ पर मुझे output positive मिलेगा, क्योंकि जो मेरा output, for example, यह V dash है, ठीक है, V output dash ले ले लेते है, तो V output dash का जो formula है, वो formula हमारा कुछ इस परकार होता है, कि positive terminal पर voltage minus negative voltage के उपर terminal इंटु में जो open loop gain होता है, Aon, अब यह open loop gain है, वो लगबग लगबग 10 to the power 5, वो जदा होता है, ओके, तो positive terminal पर तो मने बताया, आपको greater than 0 यान एक positive voltage है, तो जब एक positive voltage में से एक lower voltage minus करते तो answer आपका positive याता है, ओके तो यहाँ पर आपको एक positive voltage मिलेगी, तो positive voltage जब यहाँ है, उसके कारण यह short circuit हो गया, मेरा diode, ठीक है, जब यह short circuit हो गया, तो यहाँ पर एक feedback create हो गया, और आपको मैंने बताया, कि जो voltage यहाँ है, वही voltage इस terminal पर होगी, और वही voltage आपके लिए terminal यहाँ connect हो रखा, तो इस प जब greater than zero है, तो output is equal to V in, greater than zero case में, लेकिन less than zero की case में क्या होगा, वो इस वाले diagram में देखे, कि जब आप यह less than zero यानि एक negative, यहाँ पर apply करेंगे positive terminal पर input, उस case में देखो, यहाँ पर negative, इस terminal पर यहाँ इस जगे पर negative voltage होगी, और negative होने के कारण, यहाँ पर भी एक negative voltage होगी, और negative होने के कारण, यह open circuit होजाएगा, और open circuit होने कारण, आपको कोई भी feedback path यहाँ नहीं मिलेगा, और जब feedback path नहीं मिलेगा, कोई भी feedback नहीं होगी, पुरा open loop होने के कारण, तो output आपकर क्या होजाएगा, zero आपको कोई output नहीं मिलेगी, और उस दोरान, जो negative cycle है, उस दोरा जब आपका input positive था तो आपका output भी ऐसा ही मिला लेकिन negative के दोरान आपको 0 मिला जैसे फिर से positive input मिला तो आपका output भी safe कई आया लेकिन negative के दोरान आपको कोई output नहीं मिला अब इसकी थोड़ी से mathematical calculation मैं आपको समझा देता हूँ कि किस तरह से यह output input के बराबर हो इस चीज़ को हम थोड़ा समझ लेते हैं तो देखिए पिछली circuit में हम चलते हैं यह हमारा है circuit देखे मानलो यहां पर जो voltage है वो वी ओ डैस है यह मेरा 0.7 voltage का एक cutting voltage का डायोड है 0.7 मानलो यह मेरा वी ओ है वी आउट पुट है वी आउट ठीक है इसको मैंने वी ओ ले ले लेता हूँ ठीक है थोड़ाई जी़ जाए ओके तो मैंने आपको क्या बताया कि अगर मैं यहां वी ओ डैस है फिर यह 0.7 है तो वी ओ डैस अगर मैं इसके अंदर वो क्या लगाँ के विय ओ लगाँ तो मेरा यह जो वी ओ आउट पुट है यह वी ओ डैस माइनस में 0.7 यह होता है तो मेरा मेरा जो वी ओ डैस क्या हो जाएगा वी ओ डैस क्या हो जाएगा प्लस में 0.7 ठीक है इसका मैं अधिकल प्रूफ बता रहा हूं कि यह input के बराबर कभ और जाएगा positive cycle के दोर आए ठीक है यह हो गया अब आपको पता है कि यह जो VO यहाँ पर जो output आएगा that is VO यह वो क्या है equal to AOL open loop gain ठीक है इन्टु में V पॉजिटिव V पॉजिटिव माइनस V नेगेटिव ठीक है यह होता है तो V O डेस अभी मैंने निकाला आपको V O प्लस 0.7 ठीक है तो V O प्लस 0.7 रख डेस के जगे V O डेस के जगे ठीक है इस इकल टू A O L को इसके नीचे ले जाओ तो A O L यहां रख लेता हूँ ठीक है A O L यहां आगे तो A O गया ठीक है यह इदर बच जाएगा मेरा V प्लस माइनस V नेगेटिव अब आपको पता है कि देखो V O कुछ वोल्ट आ सकती है 0.7 में जब उसको जोड़ेंगे तो मानलो 1 V, 2 V, 3 V, 4 V कुछ भी हो सकता है ओके इससे अभी कुछ नीच करना है यह A O L की वेली पित्य होती है A O L आपको पता Open Loop Cane जो होता है बहुत हाई होता है Operational Amplifier का 10 कि गात 5 जब आप एक छोटी सी वोल्टेज को 10 कि गात 5 से डिवाइड करते है तो क्या आता है Output क्या दो 0.000000 something It is approximately equal to 0 तो इसको मैं 0 कर दू लग-बग-बग बराबर ठीक है तो V positive terminal minus V negative terminal 0 के बराबर है इसका मतलब इसको इदर ले जाओ इसका मतलब क्या कह सकते है It implies क्या कह सकते है कि V positive is equal to V negative ठीक है इसके बराबर हो जाएगा कि दोनों terminal के उपर अब V negative तो यह है देखो यह रहा यह है V negative औके और यह है V positive तो positive जब हमारा V in जब हमारा V in जो भी है हमी नहीं पता positive नेगटिव ठीक है तो V negative वाला terminal को यहां आकर जुड़ता है इस पे तो V output is equal to V negative और V negative is equal to V positive और V positive क्या है V in के बराबर तो हम क्या कह सकते है It implies V output is equal to V यानि output input को follow करेगा जैसे जैसे input चेंज होगा वैसे वैसे आपका output मिलेगा सीधा सा यह है तो मैंने इस mathematical proof से बता दिया कि आपका output input के बराबर किस परकार से होगा तो यह हमारा हुआ precision rectifier कि किस परकार से आपका एक rectifier circuit है practical diode होते हुए भी वो एक ideal diode की तरफ करता है और जो small voltages होती है उनको आप किस परकार से इस circuit से उनको detect या measure कर सकते है तो यह हमारा circuit है simple सा देखे वह circuit है जो अभी थोड़ देर पहले पढ़ा था ठीक है precision rectifier diode का और यह हमारा input है और आपका output इस परकार से मिलेगा कि जब de-on होगा positive cycle के दोरान और off होगा तो आपको कोई output नहीं मिलेगा ठीक है 100 mili volt के input अगर है तो 100 mili volt मिलेगा आपको और इस परकार से आपको एक rectified output मिल जागा using this circuit तो यह सारी थोड़ी मैंने आगी समझा रख किया कि जब आपका input input जब less than zero होगा और या फिर greater than zero होगा उस case में आपकी catch condition देगा पॉंट 7 divided by 10 to the power 4 micro volt range में आएगा approximately equal zero कह सकते हैं थीक है यह सारी बाते मैंने वहीं लिखी हुई है आप इसको देख सकते हैं अब इस circuit के कुछ application अगर हम देखे हैं कि क्या कि applications हो सकती है एक rectifier circuit की precision rectifier की इसको हम half way, full way, peak value detector तो पीक detector बताया था ना भी उसमें भी यह यह वाला circuit ही इसलिए दोनों topic को हम एक साथ पढ़ते हैं और clipper और clamper circuit में यह हमारा जो यह circuit है precision rectifier यह यूज किया जाता है और यह एक disadvantage है कि यहां जो saturation वाली बात होती है it can be observed that the precision diode as shown in figure first quadrant with V I greater than 0 और V output is greater than 0 the operation in third quadrant can be achieved by connecting the diode in the reverse direction, simple साथ वही मैंने बताया था कि negative saturation में जाने से बचाने के लिए हम output पर एक जो इस तरह का मैंने circuit बनाया था आपको open का ठीक है यहां पर मैंने diode लगाया था तो उस diode यह reverse saturation से बचाने के लिए reverse में यहां पर एक diode कनेक्ट करते है तो उससे क्या है कि वो negative saturation में नहीं जाता तो वही बात मैंने या लिए कि negative saturation से बचाने के लिए हम एक output पर negative terminal के साथ एक diode कनेक्ट करते हैं यह disadvantage है लेकिन उसका solution है ठीक है तो यह हुआ हमारा peak detector और precision rectifier circuit I hope आपको समझ में आया होगा कोई अगर question और doubt था आप comment box में लिख सकते हैं so thank you for watching this video